प्रणाम। हमारी प्रकृति ने इतने सुंदर सुंदर चीज़ें हमें प्रदान की है, इतनी विविधताएं हैं। अभी कुछ दिनों पहले मैं एक जगह गई थी, एक मंदिर में ही गई थी। वहाँ पे मैंने एक वनस्पति देखी और वो वनस्पति इतनी सुंदर थी कि मैंने सोचा चलो एक वीडियो ये वनस्पति पे बनानी चाहिए। काफ़ी लोगों को ये वनस्पति पसंद भी आएगी। कुछ लोग इसके बारे में जानते होंगे या कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे। वैसे तो ये वनस्पति मानी जाती है दक्षिण अमेरिका की उपज, यानी ये वनस्पति वहाँ की है, ये प्रजाति वहाँ की है। लेकिन भारत में भी जो पुराने शिव मंदिर है वहाँ पे एक तो वृक्ष आपको ये वनस्पति का देखने को मिलता ही है। ये वृक्ष का नाम है कैलाशपति, यानी इसे मल्लिकार्जुन वनस्पति भी कहते हैं, नागमणि कहते हैं, नागलिंगी कहते हैं। ऐसे अनेक नामों से ये वनस्पति जानी जाती है। वैसे तो आयुर्वेद में इसकी ज़्यादा हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन जितना भी हम इस्तेमाल करते हैं वो बहुत ही उपयुक्त है। ये वनस्पति वैसे तो बहुत ही ऊंची जाने वाली वनस्पति है, 40 से 50 फीट तक इसकी हाइट बढ़ती है। इसके ऊपर इसके जो फूल जब लगते हैं तो वो हमें बहुत ही मनमोहित कर देते हैं। तो सिर्फ मनुष्यों को ही नहीं तो पशु पक्षियों को भी ये काफ़ी मोहित करने वाली वनस्पति है। इसके ऊपर सुंदर से फूल जब लगते हैं तो हजारों से लद जाते हैं। इसके फल अगर आप देखेंगे तो काफ़ी गोलाकार होते हैं, जैसे तोप के गोले दिखते हैं वैसे ही ये वनस्पति के फल देखने को मिलते हैं। तो ये जो वनस्पति है इसके पर्ण अगर आप देखेंगे तो वृक्ष के सबसे ऊपर की टोच पे ही रहते हैं। कभी पूरी इसकी वनस्पति पे ये पर्ण देखने को नहीं मिलते, ज़्यादातर इसकी शाखाएं, इसके तने देखने को मिलते हैं। शाखाएं भी बहुत ही लंबी होती है, मानो 2 से 3 मीटर जितनी जाने वाली होती है, जिसके ऊपर इसके फल और फूल लगते हैं। ये वृक्ष का जो तना है वो काफ़ी दरार युक्त होता है, भूरे रंग का होता है, लेकिन इसके छाल में से जो भी शाखाएं निकलती है उसके ऊपर इसके फल और फूल लगते हैं। इसके फूल जब लगते हैं तो उस पे होते हैं 6 पंखुड़ियाँ।
जिसमें बैंगनी, गुलाबी, सफ़ेद और पीले रंग का संयोजन देखने को मिलता है। ये सारे रंगों से ये पुष्प एक अलग ही छटा हमारी प्रकृति को देता है। ये पुष्प के अंदर परागकण भी होते हैं जो मधुमक्खियों को काफ़ी आकर्षित करते हैं, तितलियों को आकर्षित करते हैं। तो ऐसे ये पुष्प, जब हम ये पुष्प देखते हैं तो उसमें ऐसा लगता है कि जैसे शिवलिंग रखा है और नागफणी उसके ऊपर आई है। इतना सुंदर ये देखने को हमें मिलता है। लेकिन इसकी जो गंध है ये काफ़ी उत्तेजक है और रात के समय इसकी गंध, यानी ये वृक्ष अपने फूलों की गंध रात के समय छोड़ता है और सुबह सुबह सूर्योदय से पहले इसकी महक आना बंद हो जाती है। जैसे इसके फूल है वैसे ही इसके फल है। तो फल इतने बड़े होते हैं, जैसे मैंने कहा कि तोप के जो गोले होते हैं उतने बड़े-बड़े ये गोलाकार होते हैं और इसके अंदर 200 से 300 बीज मिल जाते हैं। तो चंगादड़ों को ये फल बहुत ही आकर्षित करते हैं। कुछ जानवर इसे अपने आहार में भी लेते हैं, जिससे इसके बीज उनके पेट में जाते हैं और उनकी विष्ठा से और भी वनस्पति का निर्माण होता है। तो ये जानवरों के लिए बहुत ही अच्छा है इसके फल। आयुर्वेद की तरफ से अगर हम देखेंगे तो इसके जो फूल है उसकी पेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रजनन आयु में आई हुई महिलाएं हैं लेकिन उन्हें मासिक धर्म नहीं आ रहा है, तो ऐसे में इसके फूलों का सेवन किया जाता है, यानी उसकी पाउडर बना के या फिर चूर्ण बना के उसका सेवन किया जाता है। कुछ महिलाओं को प्रजनन तंत्र के जो रोग होते हैं, कुछ लोगों को पीसीओएस होते हैं, पीसीओडी, ऐसे काफ़ी आजकल हम बीमारियां सुनते आ रहे हैं, तो ऐसे में भी ये वनस्पति इस्तेमाल की जाती है। इसके जो बीज है, यानी जो फल मैंने कहा जो तोप के गोले जैसा होता है, जिसे कैनन बॉल की तरह इसे बहुत ही सुंदर नाम दिया गया है, उसमें जो बीज होते हैं वो बीज का भी चूर्ण बनाया जाता है। और प्रजनन तंत्र के जो रोग होते हैं, जैसे कुछ महिलाओं को बांझपन होता है, जल्दी से कंसीव नहीं कर सकते हैं, तो ऐसी सारी जो तकलीफ है उसमें इसके बीज का औषधि गुण छुपा हुआ है। तो जैसे इसके फल है, इसके फूल है, वैसे इस पेड़ का अर्क भी अगर कुछ दर्द है, मसूड़ों में दर्द है, या फिर मलेरिया की वजह से जब बुखार आता है तो उससे हमें जोड़ों में दर्द होता है या पूरा शरीर दर्द होता है, तो ऐसे में भी इसका अर्क लिया जाता है। ऐसे दो तीन बीमारियों के लिए ही ये वनस्पति जानी जाती है, लेकिन इसके फूलों की वजह से ये वनस्पति भारतवर्ष में, यानी पूरे भारत देश में बहुत ही प्रचलित है। इसे कैनन बॉल ट्री भी कहा जाता है, इंग्लिश में इसका नाम है। ज़्यादातर ये वनस्पति अगर वातावरण में कुछ प्रदूषित, अगर कुछ गैस है या फिर प्रदूषण बढ़ भी रहा है तो ये प्रदूषक संकेतक के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये वनस्पति अगर किसी जहरीले गैस के बीच आ जाती है तो ये अपने सारे पर्ण एक ही दिन में गिरा देती है और 24 घंटे के अंदर ही ये नए पर्ण लाने की ताकत रखती है। तो इसका ये जो विशिष्ट गुण है ये बहुत ही मोहित करने वाला है। इसके फूल अगर आप देखेंगे तो बहुत ही सुंदर हैं। अगर आपको देखने को मिलते हैं तो आप ज़रूर देखिए। साउथ की तरफ तो इसके फूल शिवजी को चढ़ाए जाते हैं। पौंडीचेरी का ये राज पुष्प माना गया है। इतना ये सुंदर पुष्प जो सबको मोहित करता है। इसके औषधि गुण तो मैंने आपको बताया ही है। वैसे इसके फल फूल और इसकी ऊंची जाने वाली ये जो वृक्ष है वो ज़्यादातर हमें जंगलों में देखने को मिलते हैं। लेकिन ये वनस्पति आप अपने आसपास भी लगा सकते हैं। लेकिन कुछ लोगों का मानना ऐसा है कि इसके जो गोले हैं यानी इसके जो फल है वो जब अपनी महक छोड़ते हैं तो वो महक हमारे मनुष्य को पसंद नहीं आती, तो कुछ लोग इसे लगाने के लिए तैयार भी नहीं होते हैं। लेकिन ये वातावरण शुद्ध करने वाली वनस्पति है, तो अगर हम इसे ज़्यादा लगाते हैं हमारे बाग बगीचों में तो उससे हमें फ़ायदा ही होने वाला है। तो ऐसे ये कैलाशपति यानी जिसे हम नागलिंगी की तरफ से भी जानते हैं, तो ऐसा ये इसका फूल, इसके फल, ये पूरा वृक्ष देखने में बहुत ही सुंदर होता है। जब ये पूरे फूल से लद जाता है तो इसके ऊपर ऐसा माना जाता है कि हज़ारों से फूल लगते हैं, और जब ये फूल लगते हैं तो ये पूरा वृक्ष इतना सुंदर दिखता है। तो इसे देखने के लिए आप ज़रूर जाइए। अगर आपके आसपास कहीं ये वृक्ष है तो देखिए, अपने घरों के आसपास भी लगाइए। लेकिन कुछ लोग अगर जिन्हें पता है कि कैलाशपति क्या है, तो ये जो फल होते हैं, ये फल जब गिरते हैं तो ये इतने ज़ोर से आवाज़ करते हैं कि कुछ लोग डर भी जाते हैं। तो ऐसे ये बहुत ही मज़ेदार ऐसा ये वृक्ष है। ज़्यादातर इसका औषधि रूप से इस्तेमाल नहीं होता, लेकिन ये वीडियो बनाने के पीछे का मकसद यही है कि आपको ऐसी भी वनस्पति पता चले कि जो दिखने में सुंदर है, काफ़ी जगहों पे ये देखने को नहीं मिल रही है, लुप्त हो रही है, तो ऐसी वनस्पतियों का संवर्धन करना हमारा कर्तव्य है। हमें ऐसे सारी वृक्ष लगाने चाहिए, अपने बच्चों को भी उसके बारे में शिक्षा देनी चाहिए, उन्हें भी सिखाना चाहिए कि कैसे वृक्षों का जतन करते हैं। तो ऐसा ये कैलाशपति वृक्ष, इसके फूल अगर आपको देखने को मिल रहे हैं तो ज़रूर देखिए, अपने बच्चों को भी उसका अभ्यास करवाइए और ऐसे वृक्षों का जतन कीजिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही एक वृक्ष के साथ। तब तक हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और जो व्हाट्सएप क्रमांक दिया है उसके ऊपर आप मैसेज भी डाल सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।